आज एक ऐसे डेयरी फूड प्रोडक्ट्स की कह सकते हैं आप शेयर के ऊपर बात करने वाला हूँ जिसके Q1 के नंबर आप कह सकते हैं काफ़ी निराशाजनक रहे हैं। और जब मैं कह रहा हूँ निराशाजनक रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी ने कोई ख़राब रिजल्ट पेश किया है। कंपनी के सेल्स के नंबर बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे शानदार वृद्धि दिखा रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ देखने को मिल रही है? प्रॉब्लम इनके देखने को मिल रही है दोस्तों मटेरियल कॉस्ट में, कि जो इनपुट कॉस्ट है उसमें लगातार वृद्धि, इनकी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन उसमें लगातार गिरावट, और बात कर सकते हैं स्टॉक के जो नेट प्रॉफिट है उसमें आप कह सकते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस में एक बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन इन तमाम निगेटिविटी के बावजूद जो ब्रोकरेज हाउसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा Bullish हैं स्टॉक में, ठीक है। और आज ऐसे ही एक रिपोर्ट आपके साथ लाने की ज़रूरत थी, क्योंकि देखिए इस स्टॉक के ऊपर जब मैं लगातार दो वीडियो, मैं स्टॉक के ऊपर दो वीडियोस ऑलरेडी बनाया था और मैंने तब कहा था कि ये मेरा पोर्टफोलियो स्टॉक है और ये मेरे लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो स्टॉक का आप कह सकते हैं, स्टॉक पिक है, और इसमें लगातार गिरावट हो रही है जब से मैं स्टॉक में बना हुआ हूँ दोस्तों। और इस क्वार्टर रिजल्ट के खराब आने के बाद आप एक चीज़ नोटिस किए होंगे, स्टॉक निचले स्तरों से काफ़ी तेज़ी दिखा चुका है। तो ऐसा क्या है, ऐसा क्यों है, क्यों ब्रोकरेज हाउसेस में बहुत पॉजिटिव हैं, तमाम चीज़ों में चर्चा होगी दोस्तों। वीडियो को आप प्लीज़ आप कह सकते हैं अंत तक देखिएगा, क्योंकि अगर आपके पास ये स्टॉक है या लेने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके research में काफ़ी हद तक कह सकते हैं हेल्प करेगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amitabh Mishra और आज बात करने वाला हूं मैं हेरिटेज फूड्स की। हेरिटेज फूड्स में देखो दोस्तों, बात करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो इन्होंने क्वार्टर रिजल्ट पेश किए, इसमें अगर मैं बात करूँ ईयर ऑन ईयर वृद्धि की, तो लगभग वो 26.68% की कह सकते हैं आप इनकी सेल्स में बढ़ोतरी हुई है। और वहीं इसके विपरीत जो इनके मटेरियल कॉस्ट है, आप समझिए हो गए हैं 83% टोटल जो इनके कॉस्ट है उसके 83% सिर्फ और सिर्फ एक्सपेंसेस के मटेरियल कॉस्ट हो गए हैं, जो एक साल पहले 77% थे। इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो घट करके सिर्फ 2.68% हो गया है, जो जस्ट एक साल पहले दोस्तों 8.02 था। यानी आप समझिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 8% से ज़्यादा था, वो घट करके 2.68% हो गया है। बात करूं इसकी नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट में भी बहुत बड़ी गिरावट है। इस बार कंपनी की पेश की है आप कह सकते हैं नेट प्रॉफिट 7.27 करोड़ रुपए, जो एक साल पहले इस समय 30 करोड़ से भी ज़्यादा था। तो इन तमाम डेटा से आपको एक चीज़ समझ में आ रही होगी, ये तो बहुत ही ख़राब नंबर्स हैं।
इसके बावजूद कहाँ पर वैल्यू एडिशन देख रही है ब्रोकरेज हाउस और डिस्क्लोजर के रूप में अभी भी आप कह सकते हैं ये मेरी पोर्टफोलियो स्टॉक है और कोई भी गिरावट, बड़ी गिरावट, इस पर मैं अपना एक्यूमुलेशन जारी रहूँगा। करंटली ये 300 से ऊपर 305, 310 के आसपास के शेयर प्राइस में ये स्टॉक मेरे पास है दोस्तों, और मैं वेट कर रहा हूँ 250, 240 के आसपास की। इसके आसपास ये स्टॉक आएगा तो नेक्स्ट चंक ऑफ Investment इसमें मैं करूँगा, क्योंकि देखिए ये मेरे लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो का स्टॉक है, तो 5-10% गिरावट से घबराता नहीं चाहिए। मैं अपनी स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ, कोई और कुछ करता होगा, मुझे इनके फंडामेंटल्स पे भरोसा है। 10-15% गिरावट से बिल्कुल भी लॉन्ग टर्म निवेशकों को बिल्कुल भी नहीं घबराना चाहिए और ना कि हड़बड़ी करनी चाहिए एवरेजिंग की। 240, 250 के आसपास एक बहुत शानदार मुझे लगता है बाउंस बैक ये स्टॉक दे सकता है और वहाँ पे अपना नेक्स्ट एवरेजिंग में करूँगा। अब बात करते हैं ब्रोकरेज हाउस की, तो उसके लिए दोस्तों मैं आपको सीधा लेके चलता हूँ उस एनालिसिस की तरफ जहाँ पे ये कहा जा रहा है, ठीक है। तो सीधा चलते हैं उसी एनालिसिस की तरफ। देखिए ये रिपोर्ट है दोस्तों आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की, किसकी, जिन्होंने बाई मेंटेन रखा है, ठीक है। और इसका जो टारगेट दिया है दोस्तों वो 400 दिया है, लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ टारगेट से बिल्कुल भी ना कह लीजिए एकदम खुश होना चाहिए, ना एकदम घबराना चाहिए। हमें ध्यान देना है इनके पॉइंट्स के ऊपर कि इन्होंने क्या रैशनल रखा है जिसमें ये इतने ज़्यादा आप कह सकते हैं कि अपवर्ड टारगेट्स दे रहे हैं, ठीक है। तो अब चलते हैं मुद्दे की बात करते हैं कि वो कह लीजिए आप अच्छा ही कहाँ है। तो देखिए low EBITDA margin in past decade due to delay in price hikes, expect quick recovery and financial 20। देखिए इस बार जो इतना लो एबिटा मार्जिन आया ना, उसके पीछे का रीज़न ये है कि कंपनी ने जो प्राइस हाइक है वो काफ़ी देर में किया, लेकिन अब एक क्विक रिकवरी की एक्सपेक्टेशन कही जा रही है फाइनेंशियल 23 में। और सबसे एक चीज़ मैं आपको समझाता हूँ, आप देखें <clears throat> rising share of value added product and strong uptick in curd volume sales are the key positive of quarter one financial 23 result. इस फाइनेंशियल 23 रिजल्ट की सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जो इनकी वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स है, देखिए जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट होते हैं वो मार्जिन इतनी अच्छी होती है काफ़ी। मिल्क में सिर्फ दूध बेचने में आपको भले वॉल्यूम ज़्यादा दिखे लेकिन आपको उससे मार्जिन नहीं मिलता। तो जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स होते हैं उसमें आपको वॉल्यूम्स भी अच्छे खासे मिलते हैं। <clears throat> तो आगे देखिए, revenue grew by 26.7% but EBITDA margin declined to 2.9%, lowest in past 44 quarters. पिछले 44 क्वार्टरों में सबसे छोटा था, सबसे कम एबिटा मार्जिन था दोस्तों, ठीक है। आप देखें due to delayed high price hikes Heritage continues to launch new product during the quarter. <clears throat> इस क्वार्टर में भी इन्होंने लगातार नए प्रोडक्ट्स लाए। <clears throat> We remain believer of Heritage to be beneficiary of steady value migration from cooperatives and unorganised player to private players. और देखिए हेरिटेज जो है सबसे ज़्यादा बेनिफिशियरी इस चीज़ का होगा कि जो धीरे धीरे जो वैल्यू माइग्रेशन हो रही है ना, वो कोऑपरेटिव से अनऑर्गेनाइज प्लेयर से प्राइवेट प्लेयर्स की ओर जा रही है, ठीक है। <clears throat> और हेरिटेज फूड इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं पॉजिटिवली इंपैक्टेड रहेगा। We model Heritage to report PAT CAGR of 30.2% over financial 2024, financial 22-24 तक जो इसका पैट CAGR होगा, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का CAGR होगा 30% से भी ज़्यादा होगा, ठीक है। और इसके पीछे का रैशनल क्या है, तो देखिए high single digit growth in milk procurement and जो मिल्क प्रोक्योरमेंट यानी मिल्क जो आप यहाँ पे पूरा मंगाते हैं वहाँ पे single digit, high single digit की बढ़ोतरी होना, steady increase in the share of value added product portfolio, we cut earning estimate due to delay in price hikes, we stay positive and maintain buy rating on the stock with a revised base target price of rupees 400, ठीक है, 400 रुपये का यहाँ टारगेट दिया गया है। और देखिए सबसे बड़ा रीज़न जो आप कह लीजिए एबिटा मार्जिन जाने का और इनके एस्टिमेट को कम करने का वो है इन्होंने जो प्राइस हाइक ली ये काफ़ी समय बाद ली दोस्तों, ठीक है। और आगे देखें क्वार्टर वन ऑफ फाइनेंशियल 23 रिजल्ट, हेरिटेज फूड रिपोर्टेड मैंने आपको ये बता ही दिया है। सेगमेंट वाइज परफॉर्मेंस चेक करते हैं जो कि बहुत ज़्यादा जरूरी है। While dairy segment reported revenue growth of 27.7%, its feed business revenue declined 6.8%। जो कह लीजिए खाने के जो, जो कह लीजिए जो, जो जानवरों को खाने का जो बिजनेस होता है उसमें डिक्लाइन देखने को मिल रही है। लेकिन जो डेयरी सेगमेंट है वहाँ पे आप देखें तो ओवरऑल लगभग 27.7% की आपको तेजी देखने को मिलेगी, ठीक है। Share of value added product increase to 34.9% in financial quarter first of financial 23 from 27.3 of financial quarter first of financial 22। इनके जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स की आप जो कह लीजिए, ए, अ, जो शेयर है इनके रेवेन्यू में वो 34.9% हो गया है, जो पिछले साल इस समय केवल 27.3% था, ठीक है। अब बात करते हैं इनके कर्ड वॉल्यूम यानी दही के वॉल्यूम्स की। Curd volume sales were up 45.4% year on year during the quarter. We believe the contribution of value added product has increased due to favorable base and higher revenue of curd and ice creams. ठीक है, आइसक्रीम और कर्ड के बिजनेस में उछाल आने से इनके जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स हैं उसमें आपको बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, ठीक। आगे चलते हैं, steady launch of new products, जो नए सामान हैं उसके लगातार बढ़ने के, उसके जो कह सकते हैं आप नए प्रोडक्ट्स के लगातार बढ़ने का कारण। The company has launch multiple value added product जैसे Gulab jamun, rasgulla, cup butter cake and ghee in sprout packs, spout packs. जो देखिए नए नए प्रोडक्ट्स हैं दोस्तों, जैसे वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स में क्या हो गया, गुलाब जामुन हो गया, रसगुल्ला हो गया, घी हो गया, इन तमाम चीज़ों की आप कह सकते हैं नए product launches. Rising share of value added products in total sales evident of higher customer acceptance. We believe company on track to achieve 40% of sales from value added product in next two or three years. दोस्तों जो इस बार इनका जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट है का जो बिजनेस है, आप देखिए वो 34.9 आप कह सकते हैं ऑलमोस्ट 35% है, जो बढ़ करके आने वाले 2-3 सालों में लगभग 40% हो जाएगा और कंपनी इस चीज़ को आराम से टारगेट को अचीव कर सकती है। अब बात करते हैं वॉल्यूम ग्रोथ की, स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम ग्रोथ की। तो देखिए the company procure, procured 1.47 million litres of milk per day, हर दिन 1.47 मिलियन लीटर के मिल्क किए जाते हैं। अब 20.8% ईयर ऑन ईयर, 20.8% ईयर ऑन ईयर की बढ़ोतरी और क्वार्टर ऑन 23 और 3 ईयर सी एच आर कितना दोस्तों, माइनस जीरो पॉइंट सेवन परसेंट। ठीक है, अगर आप 3 साल का सी एच आर निकालेंगे तो माइनस जीरो पॉइंट सेवन परसेंट है, लेकिन ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो अट-, 20.8% ऊपर है जो वॉल्यूम ग्रोथ की। Average milk sale during the year were also up 15.1%, जो एवरेज मिल्क सेल है वो भी 15.1% बढ़ गई है। ठीक है, आगे देखें, we model Heritage to report revenue and P, PAT C A G Rs of 17.5% and 30.2%। Heritage का जो कह लीजिए पैट सी ए जी आर है वो 17.5% रहेगा कब, फाइनेंशियल 22 और 30.2 रहेगा फाइनेंशियल 24 के अंत तक। ठीक है, आप देखिए we are positive on its business model led by its competitive advantage and strong growth opportunities, और इसलिए उन्होंने मेंटेन रखा है 400 के टारगेट्स। तो आपको एक चीज़ समझ में आ रही होगी कि भाई साहब ये जो है ना, ये जो रिपोर्ट है ये सबसे ज़्यादा फोकस कर रही है इनके जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट का जो शेयर है इनके रेवेन्यू में वो लगातार बढ़ रहा है, जिसको लेकर के कंपनी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है कि आने वाले समय में ये एक शानदार रिटर्न दे सकती है। और मेरे पर्सनल पोर्टफोलियो में है, ये डिस्क्लोजर मैंने पहले ही दे दिया था, और ये मेरे लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में है दोस्तों ये स्टॉक। लेकिन सिर्फ मैं कह रहा हूँ इसलिए आपको निवेश नहीं करना है, थोड़ा सा आपके लिए और research कीजिए, ये वीडियो आपके इस research में ज़रूर हेल्प करेगा। लेकिन आपको कोई भी इस पे बाइंग और सेलिंग सिर्फ इस वीडियो को देख के नहीं करनी है दोस्तों। तो यदि आपको मेरी एक छोटी एनालिसिस पसंद आई हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। ये सूर्यकांत है, जय हिंद दोस्तों।